हेलो my dear student, मैं NK ANAND आप सभी का तहे दिल से स्वागत करते हैं। और आज की क्लास होने वाली है हमारी टेंथ की math का है, एक्सरसाइज है 12.1।
देखते हैं अपने सवाल की ओर। आज तो चलिए बिना टाइम गंवाए हुए।
इसका पहला सवाल है 12.1 का, दो वृत्तों की त्रिज्याएँ क्रमशः 19 सेंटीमीटर और 9 सेंटीमीटर है, उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसकी परिधि इन दोनों वृत्तों की परिधियों के योग के बराबर है। क्वेश्चन को समझने की प्रयास कीजिए। क्वेश्चन अगर एक बार में समझ में नहीं आ रही है तो उसको दोबारा पढ़ने का काम कीजिए। आप अगर ढंग से पढ़ रहे हैं, ध्यान दे के पढ़ रहे हैं, तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है। देखिए, कह रहा है कि दो वृत्त है, ठीक है, जिनकी त्रिज्याएं हैं 19 सेंटीमीटर और 9 सेंटीमीटर। दो वृत्त है चला जी, जिनका त्रिज्या है एक का 19 सेंटीमीटर और दूसरा का है 9 सेंटीमीटर, ठीक है। और बोला है कि उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए, यानी कि उस वृत्त की कौन सी वृत्त है पता नहीं है, लेकिन इतना पता है कि इन दोनों के अलावा कोई एक वृत्त और है, ठीक है, जिसकी परिधि इन दोनों वृत्तों की परिधियों के योग के बराबर है। जिसकी जो परिधि है, उस वृत्त की जो परिधि है, इन दो वृत्त जो है, इन दोनों वृत्तों के योग के बराबर है। तो चलिए समझते हैं डायग्राम सहित। देखिए, एक सर्कल चला जी ये हो गया, एक वृत्त हमारा ये हो गया, ठीक है, ये केंद्र हो गया। और क्या बोला है, दोनों वृत्तों की परिधियों के योग के बराबर, योग है ना, तो योग यानी कि जोड़ होता है, चला जी जोड़ दीजिए। और एक सर्कल चला जी हमारा ये है, ठीक है, एक सर्कल हमारा ये है। अब देखिए ये छोटा वृत्त है तो स्वाभाविक है कि इनका त्रिज्या भी छोटी होगी, और ये थोड़ा सा बड़ा है तो इनका स्वाभाविक है कि इनका त्रिज्या थोड़ा सा बड़ा होगा, जो दे रखा हमने वो लिख लिया। इसको मान लीजिए आप आर वन, इसको मान लीजिए आप are to. अब बोला गया है क्वेश्चन में कि इन दोनों वृत्तों की परिधि के योग के बराबर है, तो योग के बराबर, इन दोनों के योग के बराबर जो है चला जी एक उस सर्कल और है जो कि इन दोनों से भी बड़ा है, जो कि इन दोनों से भी क्या है, बड़ा है, ठीक है। अब देखिए क्या करना है, ये इसका भी केंद्र है, इसको मान लीजिए चला जी आर थ्री, इसको मान लीजिए आर थ्री, इसको मान लीजिए आर थ्री, ठीक है। अब देखिए इनको क्या करना है, क्या बोला है, परिधियों के योग के बराबर। तो आपको पहले ये जान लेना होगा कि वृत्त की परिधि क्या होती है। वृत्त की परिधि क्या होती है, तो बोलेंगे सर जी वृत्त की परिधि तो टू पाई आर होता है। इनके लिए हो गया टू पाई आर, प्लस इनके लिए भी हो जाएगा टू पाई आर, अब बराबर में इन वृत्तों की भी परिधि हो जाएगी sir ji two pi r, clear. अब देखिए क्या करना है कि इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, तो बोलेंगे यहाँ सॉरी यहाँ आर वन are to और यहाँ आर थ्री दे दीजिए ताकि हमको समझ में आए। अब देखिए यहाँ क्या करना है, इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, तो बोलेंगे सर जी टू पाई तो सभी में है तो टू पाई कॉमन ले लेंगे। चलिए इनमें आपने क्या किया, टू पाई कॉमन ले लिया, तो इधर क्या बच गया, मतलब बोलेंगे सर जी आर वन बच गया और are to बच गया, यहाँ सॉरी are to होगा, are to बच गया। बराबर में इधर क्या है टू पाई आर थ्री. अब थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि ये गुना में है, टू पाई के गुना में है ये, ठीक है। अगर बराबर के इस पार जाएगा तो ये चल जाएगा बटे में यानी भाग में, तो हम बोलेंगे sir ji two pi cancel out, इधर का भी और इधर का भी। इधर हमारा बचता है क्या आर वन प्लस का are to बराबर क्या बचा आर थ्री. अब तो सरल हो गया, अब तो हमें पता है कि सर जी आर वन तो हमारा नौ है, नौ है, are to हमारा सर जी उन्नीस है, तो उन्नीस बराबर का आर थ्री तो सर जी मुझे ज्ञात करना है, तो हमें पता चल जाएगा। तो तीसरा वृत्त हमें ज्ञात करना है ना, तो त्रिज्या पता होगी तो वृत्त पता हो जाएगा उसका परिधि। तो देखिए अब इन दोनों को जोड़ दीजिए आप, अगर जोड़ देते हैं उन्नीस और उनतीस को तो बोलेंगे सर जी अट्ठाईस होता है, और आर बरा आर थ्री बराबर कितना हो गया हमारा अट्ठाईस हो गया। तो हमको यही चीज़ इसमें ज्ञात करने के लिए बोला था। चला क्या बोला है, जिसकी परिधि इन दोनों वृत्तों की परिधियों के योग के बराबर है, तो इन दोनों वृत्तों के परिधि का जो योग है चला वो अट्ठाईस है, तो हमने अट्ठाईस निकाल लिया आर थ्री, ठीक है। चलिए इनको आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर अगर उतार लिए हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो हम आगे बढ़ते हैं, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ही ले लीजिए तो बेहतर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग।
चलिए ये है दूसरा क्वेश्चन, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है।
क्वेश्चन में क्या कहा रहा है कि दो वृत्तों की त्रिज्याएं क्रमशः आठ सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर है, उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल इन दो दोनों वृत्तों के क्षेत्रफलों के योग के बराबर है। तो चला जी ये सवाल जो है जस्ट पहले वाले सवाल के ही तरह है, उसमें हमको क्या बोला था, परिधि के योग के बराबर है, और इसमें बोल रहा है वृत्त के क्षेत्रफलों के योग के बराबर है। उसमें हमने क्या किया था, वृत्त की परिधि निकाली थी, और इसमें हमको क्या करना है, वृत्त का क्षेत्रफल।
चलिए ध्यान से देखिए कैसे बनता है। फल निकालना।
चलिए उसी प्रकार हम लोग डायग्राम बनाएंगे। एक सर्कल ये लिए, ठीक है, प्लस करना है क्योंकि यहाँ बोल रहा है क्षेत्रफलों के योग के बराबर है, और एक सर्कल चला जी ये ले लिए, ठीक है, इनका भी केंद्र है, इनका भी केंद्र है, इसके दोनों क्षेत्रफलों के योग के बराबर एक तीसरी सर्कल भी है चला जी जो इस दोनों से बड़ी है। चलिए इसका मान लीजिए इसका त्रिज्या कितना दे रखा है, छोटी वाली है तो स्वाभाविक है कि सर जी छोटा त्रिज्या होगा, ये बड़ा है चला जी थोड़ा सा, तो बोलेंगे सर जी इसका तो थोड़ा सा बड़ा त्रिज्या होगी, और ये भी इसका भी केंद्र है, और ये हमारा आर थ्री मान लीजिए इनको, इनको मान लीजिए are to, इनको मान लीजिए आर वन।
क्या बोला है क्वेश्चन में समझने की प्रयास कीजिए, क्या बोला है क्वेश्चन में समझने की प्रयास कीजिए। एक बार में अगर समझ में नहीं आती है तो दो बार क्वेश्चन को पढ़िए, दो बार में भी नहीं आती है तो तीन बार पढ़िए, जब तक समझ में ना आए तब तक छोड़ना।
चलिए नहीं।
देखिए उसमें हमको क्या करना था, वृत्तों का परिधि ज्ञात किए थे, लेकिन इनमें हमको क्या करना है, वृत्तों का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, ठीक है। तो हम बोलेंगे सर जी वृत्त का क्षेत्रफल होता है हमारा पाई आर स्क्वायर का, क्या होता है पाई आर स्क्वायर, ये वन है तो वन ले लीजिए, प्लस है इसका भी क्षेत्रफल हो जाएगा पाई are to का स्क्वायर, बराबर में इसका भी क्षेत्रफल हो जाएगा चला जी पाई आर थ्री का स्क्वायर, ठीक है। ये वन टू थ्री क्यों दे रहे हैं, बस यहाँ ये समझिए कि इनका नाम दिए, नाम दिए चला जी कि R one R two R three, ठीक है। अब यहाँ क्या करना है, ध्यान दीजिए इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, तो बोलेंगे सर जी पाई कॉमन आ रहा है दोनों में, तो पाई कॉमन ले लिए, इधर बचा आर वन का स्क्वायर प्लस are to का स्क्वायर, इधर क्या बचा है पाई आर थ्री का स्क्वायर, यही है चला जी। पाई पाई देखिए कैंसिल आउट दोनों तरफ से, आर वन का स्क्वायर are to का स्क्वायर पूछा है तो चलिए छः का स्क्वायर कर दीजिए चला जी और आठ का स्क्वायर कर दीजिए, ठीक है। अब बराबर में क्या है आर थ्री का स्क्वायर, चला जी छोछा के होता है छत्तीस, अठी अठी होता है चौंसठ, बराबर का हो जाएगा आर थ्री का स्क्वायर, क्या हो जाएगा आर थ्री का स्क्वायर। चलिए ध्यान दीजिएगा, छः और चार होता है हमारा दस, कैरी रह गया वन, छः तीन नौ और नौ और एक चला जी दस, यानी कि एक सौ हो गया पूरा पूरा आर थ्री का स्क्वायर, ठीक है। अब क्या करना है, ये जो स्क्वायर है ना चला, इसको जब हटाएंगे हम लोग स्क्वायर तो सौ पर क्या होगा, रूट चले जाएगा। तो बोलेंगे सर जी आर बराबर हो जाएगा हंड्रेड पर रूट चले गया, आर बराबर क्या हो जाएगा root hundred, root under hundred, ठीक है। अब एक सौ का चला जी वर्गमूल निकाल लीजिए, तो आर बराबर बोलेंगे सर जी दस होगा, दस सेंटीमीटर, यही हमको निकालना था। ये आर कितना आया दस सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फिलहाल के लिए आप लोग जितना जल्दी हो सके आप इनको उतार लीजिए या फिर आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।